सामग्री: मैदा एक दशमलव पाँच कप, चीनी एक कप, बेकिंग पाउडर एक दशमलव पाँच टीस्पून, बेकिंग सोडा सवा टीस्पून, दूध एक कप, तेल आधा कप, वनीला एसेंस एक टीस्पून, सिरका या नींबू का रस एक टीस्पून, पानी आधा कप, गरम, नमक एक चुटकी। विधि: तैयारी करें। सबसे पहले ओवन को 180 डिग्री सेल्सियस पर प्रीहीट करें। एक केक बेकिंग टिन लें और उसमें हल्का तेल लगाकर मैदा छिड़के ताकि केक टिन से चिपके नहीं। सूखी सामग्री मिलाएँ। एक बर्तन में मैदा, बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा और नमक को अच्छे से छान लें ताकि इसमें गांठ न हो। गीली सामग्री मिलाएँ। दूसरे बर्तन में दूध, चीनी, तेल और वनीला एसेंस डालकर अच्छे से मिलाएँ। अब इसमें सिरका या नींबू का रस डालकर फेंटें। मिक्स करें। सूखी सामग्री को धीरे-धीरे गीली सामग्री में डालते जाएँ और फेंटते जाएँ ताकि स्मूथ बैटर तैयार हो जाए। फिर इसमें गर्म पानी डालकर और एक बार अच्छे से मिलाएँ। बेक करें। तैयार बैटर को केक टिन में डालें और पहले से प्रीहीट किए गए ओवन में 30 से 35 मिनट तक बेक करें। 30 मिनट के बाद केक में टूथपिक डालकर चेक करें। अगर टूथपिक साफ बाहर निकलती है तो केक तैयार है। ठंडा करें। केक को ओवन से निकालकर 10 से 15 मिनट तक ठंडा होने दें। इसके बाद केक को टिन से बाहर निकालकर ठंडा करें और सर्व करें। आप चाहें तो केक को व्हिप क्रीम, चॉकलेट सॉस या फल से सजाकर और भी स्वादिष्ट बना सकते हैं।